हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand education universe YouTube channel पे। साथ ही हिस्ट्री के नए टॉपिक पर भी आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, इससे पहले हमने प्राचीन भारत के इतिहास में प्रागैतिहासिक काल देखा था। उसके बाद हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बात करी और अब हम बात करेंगे वैदिक सभ्यता के बारे में। कहने का मतलब ये है, जो हमारा सिंधु घाटी सभ्यता था या हड़प्पा सभ्यता था, उसके अगर पतन की बात करेंगे तो बाढ़ उसका प्रमुख कारण देखने को मिलता है या फिर माना जाता है। आज हम उससे आगे बात करेंगे वैदिक सभ्यता की। जो हमारी हड़प्पा सभ्यता थी वो हमारी नगरीय सभ्यता थी, लेकिन आज हम बात करेंगे ग्रामीण सभ्यता की, यानी कि वैदिक सभ्यता की। तो दोस्तों, वैदिक सभ्यता से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट हमारे बुक्स हैं, उन सभी का संकलन हम आपके सामने लेके आए हैं। और ये जो हमारी किताबें हैं ये ऑथेंटिक बुक के अनुसार ही हमने आपके नोट्स भी आपको प्रोवाइड करने का इसमें काम किया हुआ है। तो दोस्तों, वैदिक सभ्यता की अगर बात करें तो सिंधु सभ्यता के पश्चात भारत में <clears throat> जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे ही आर्य अथवा वैदिक सभ्यता या वैदिक काल के नाम से जाना जाता है। वैदिक सभ्यता या वैदिक काल की जानकारी हमें मुख्यतः वेदों से मिलती है। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जो हमारे सिंधु घाटी सभ्यता थी उसके पश्चात भारत में जो नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे ही आर्य अथवा वैदिक सभ्यता कहा गया। अच्छा दोस्तों, आर्यों किसे, आर्य किसे कहा गया था? तो दोस्तों, जिन लोगों को यानी कि संस्कृत भाषा का ज्ञान था उन्हें आर्य कहा गया और जिन लोगों को संस्कृत का ज्ञान नहीं था उन्हें अनार्य कहा गया। तो अगर बात करें वैदिक सभ्यता या फिर वैदिक काल के नाम से जिसे जाना गया, तो दोस्तों वैदिक सभ्यता का वैदिक काल की जानकारी हमें मुख्यतः वेदों से मिलती है। अगर बात करें वैदिक काल का जो टाइम पीरियड था वो कितने से कितना रहा, तो दोस्तों जो हमारा वैदिक काल था अगर उसके टाइम पीरियड की बात करें तो 1500 ईसा पूर्वी से लेके 600 ईसा पूर्वी तक हमारा वैदिक काल रहा है। अच्छा, इसको दो भागों में डिवाइड किया गया है वैदिक काल को। एक हमारा ऋग्वैदिक काल है, दूसरा हमारा उत्तर वैदिक काल है। अगर बात करें दोस्तों ऋग्वैदिक काल की, तो ऋग्वैदिक काल को 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व तक माना जाता है। इस काल की जानकारी हमें ऋग्वेद से मिलती है। अगर वहीं बात करें उत्तर वैदिक काल की, तो दोस्तों 1000 ईसा पूर्वी से 600 ईस्वी पूर्वी तक इस काल की जानकारी अन्य वेद यानी कि जो हमारे ऋग्वेद है, ऋग्वेद से हमें ऋग्वैदिक काल की जानकारी मिलती है। लेकिन जो ऋग्वेद को छोड़ के अन्य हमारे यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद हैं, इनसे हमें उत्तर वैदिक काल की जानकारी देखने को मिलती है। अगर बात करें वैदिक सभ्यता के बारे में, तो वैदिक काल में आर्यों का आगमन भारत में हुआ। आर्य संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है श्रेष्ठ।
कहने का मतलब ये है कि वैदिक काल में जो आर्य लोग थे उनका आगमन देखने को मिलता है और आर्य एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ ही क्या होता है, श्रेष्ठ होता है। अगर बात करें आर्यों के निवास स्थान की तो दोस्तों जो हमारे मैक्स मूलर साहब हैं, मैक्स मूलर साहब कहते हैं कि जो आर्य थे वो हमारे मध्य एशिया से आए। दयानंद सरस्वती कहते हैं कि ये तिब्बत से आए और बाल गंगाधर तिलक जी का कहना था कि वो उत्तरी ध्रुव से आए। तो आप लोगों ने अधिकतर देखा होगा, एनसीईआरटी के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि इसमें जो हमारे मैक्स मूलर जी हैं, मैक्स मूलर साहब का जो कथन है उसको अधिकतर देखने को मिलता है, यानी कि जो हमारे आर्य थे वो मध्य एशिया से आए और सर्वप्रथम आकर पंजाब और अफगानिस्तान में बसने का इनको श्रेय भी दिया जाता है। तो दोस्तों देखिए, आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में आकर बसे। यह ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों की भाषा संस्कृत थी। मैंने आप लोगों को बताया भी था, जो हमारे आर्य थे जिनको अगर संस्कृत भाषा का जिनको ज्ञान था तो उनको आर्य कहा गया और जिनको संस्कृत भाषा का ज्ञान नहीं था उन्हें अनार्य कहा गया। आर्यों की प्रशासनिक इकाई पांच भागों में बटी हुई थी। तो दोस्तों जो आर्यों की जो प्रशासनिक इकाई है वो पांच भागों में कौन-कौन से थे? तो दोस्तों हमारा कुल, ग्राम, विस, जन और राष्ट्र में बटा हुआ था। कौन-कौन से थे ये दोस्तों? सबसे पहले कुल हो गया, फिर उसके बाद ग्राम, फिर विस, फिर जन, उसके बाद राष्ट्र। ये पूछा जाता है दोस्तों, इसका क्रम पूछा जाता है। इससे पहले कि प्रशासनिक इकाई क्या थी तो इनका क्रम भी पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले हमारा कुल है, कुल के बाद फिर ग्राम है, ग्राम के बाद विस है, विस के बाद जन, जन के बाद हमारा राष्ट्र देखने को मिलता है। अगर कुल वेदों की बात करें तो चार वेद हैं। वो चार वेद हमारे ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद हैं। अगर बात करें दोस्तों ऋग्वेद के बारे में तो सबसे जो प्राचीन वेद है उसे हमारा वो हमारा ऋग्वेद है। इसमें हमें दस मंडल, दस सौ अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएँ देखने को मिलती हैं। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र है। आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, विश्वामित्र जी ने इसकी गायत्री मंत्र को रचा था। तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का भी वर्णन देखने को मिलता है। इससे पहले भी ये क्वेश्चन देखने को आप लोगों ने देखा होगा कि गायत्री मंत्र का जिक्र निम्न में से किस वेद में किया गया है, तो ऋग्वेद इसका सही आंसर होता है। ऋग्वेद में स्रोत और प्रार्थनाओं का संचय है, यानी कि जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में हमारे स्रोत और जो प्रार्थनाएं हैं उनका संचय होता है। ऋग्वेद में कुल मंत्रों की संख्या दस हज़ार पाँच सौ अस्सी है, जिसमें से एक सौ अठारह मंत्र दोहराए गए हैं। कहने का मतलब ये है कि जो ऋग्वेद था, ऋग्वेद में हमारे दस हज़ार पाँच सौ अस्सी टोटल इसमें मंत्र थे, लेकिन उसमें से जो एक सौ अठारह मंत्र हैं उनको दोहराया गया है। तो अगर दोहराए गए मंत्रों को यदि अगर हम घटा दें तो जो कुल अगर मंत्रों की बात करेंगे तो दस हज़ार चार सौ बासठ मंत्र इसमें देखने को मिलते हैं। आपको अगर जब कभी एग्जाम में यदि पूछा जाए तो आपको यही पूछा जाएगा कि कुल कितने मंत्र हैं, दस हज़ार चार सौ बासठ आप लोगों ने याद रखना है। अगर आप दस हज़ार पाँच सौ अस्सी और एक सौ अठारह इनको दोहराए गए थे ये याद नहीं भी रखेंगे तो चल जाएगा।
फिर बात करेंगे दोस्तों यजुर्वेद की, तो यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधान का संकलन मिलता है। इसमें बलिदान विधि का वर्णन भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों जो हमारा यजुर्वेद था, यजुर्वेद में हमें सबसे पहले तो यज्ञों के नियमों की जो विधि विधान है उसको देखने को मिलता है और साथ ही इसमें बलिदान विधि का भी वर्णन देखने को मिलता है। अगर बात करें सामवेद की, तो साम का शाब्दिक अर्थ ही गान होता है, यानी कि आप लोगों ने देखा होगा जो संगीत का जनक कहा जाता है वो हमारा सामवेद को कहा जाता है। अगर बात करेंगे साम का अर्थ, तो साम का जो शाब्दिक अर्थ है वो भी हमारा गान होता है। इसे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। इसमें संगीतमय स्रोत का वर्णन होता है। बात करें अर्थवेद की, तो अर्थवेद अथर्वा ऋषि द्वारा रचित है, यानी कि अथर्वा जो हमारे ऋषि थे इनके द्वारा अर्थवेद को रचा गया था। इसमें अगर कुल मंत्रों की बात करें तो 731 मंत्र हैं तथा लगभग 600 इसमें पद्य भी देखने को मिलते हैं। अर्थवेद का संबंध चिकित्सा, तंत्र मंत्र व वशीकरण से संबंधित है, यानी कि जो हमारा अर्थवेद है, अर्थवेद का जो संबंध है वो चिकित्सा से तो है ही है, साथ ही में उसमें दोस्तों तंत्र मंत्र और वशीकरण से संबंधित भी है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ दिया जाता है, निम्न में से वह कौन सा वेद है जिसमें तंत्र मंत्र और वशीकरण का संबंध, संबंध दिया जाता है। तो दोस्तों अर्थवेद उसका सही आंसर हो जाता है। अगर बात करें वेदों की, तो चार वेद हैं, मैंने आपको चार वेदों के बारे में बताया था। उसके बाद बात करेंगे पुराण, तो पुराण हमारे अठारह हैं और उपनिषद की बात करेंगे तो एक सौ आठ उपनिषद हैं। ये तीनों ही क्वेश्चन आप लोग ध्यान दीजिएगा, एसएससी में लगभग ये पूछे जा सकते हैं। तो जो हमारे वेद हैं, अगर वेदों की संख्या की बात करें तो हमारे चार वेद होते हैं और अठारह पुराण हैं, और उपनिषदों की बात करेंगे तो एक सौ आठ हमारे उपनिषद हैं। फिर बात करेंगे उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। दोस्तों जो हमारा उपनिषद है, उपनिषद का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो गुरु के समीप बैठना होता है। सत्यमेव जयते आप लोगों ने देखा होगा, मुंडक उपनिषद से ये लिया गया है। अगर बात करें ऋग्वैदिक काल में समाज चार वर्णों में विभक्त था, यानी कि जो चार वर्ण थे वो कौन-कौन से थे, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ग थे जो ऋग्वैदिक कालीन इसमें विभाजन देखने को मिलता है। बात करेंगे ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवसाय के आधार पर निर्धारित किए गए थे। अगर बात करें दोस्तों जो ब्राह्मण था तो ब्राह्मण ज्ञानी था, यानी कि कहने का मतलब ये है जो हमारे ब्राह्मण लोग थे तो ब्राह्मण लोग संस्कृत का ज्ञान रखते थे, और जो क्षत्रिय था हमारा, क्षत्रिय हमारा एक योद्धा होता था। कहने का मतलब है अभी आप सैनिकों से उसको कॉलरेट कर सकते हैं। जो ब्राह्मण था वो हमारे पढ़े लिखे विद्वान थे। अगर वहीं पर बात करें क्षत्रियों की तो क्षत्रिय हमारे योद्धा थे। अगर वैश्य की बात करें तो वैश्य हमारा व्यापारी था, और जो शूद्र वर्ग था हमारा वो सबसे नीचे के जो तबके का जो आदमी था, यानी कि जो मजदूर था वो हमारा शूद्र था। तो ऋग्वैदिक कालीन जो हमारे वर्ण व्यवस्था थी वो काम के आधार पर थी, यानी कि व्यवसाय के आधार पर निर्धारित करी जाती थी। अभी फिर जन्म के आधार पर उत्तर वैदिक काल में होता है। ऋग्वैदिक काल में ऐसा कुछ भी नहीं था कि, कि कोई आदमी ब्राह्मण है तो क्षत्रिय है, वैश्य या शूद्र है तो वो अपने व्यवसाय या फिर जन्म के आधार पर है। यहाँ पे सिर्फ अपने व्यवसाय के आधार पर, अपने अपने व्यापार के या फिर अपने जिस तरीके से उसका जीवन यापन हो रहा था उस तरीके से इसको चार वर्गों में बांटा गया था। मैं एक बार फिर से बताऊंगा, जो ब्राह्मण वर्ग था वो पढ़ा लिखा वर्ग था, विद्वान वर्ग था। जो क्षत्रिय था वो हमारा योद्धा था, यानी कि आप सैनिक से उसको मान सकते हैं। जो वैश्य था वो व्यापारी था, और जो हमारा शूद्र था वो हमारा मजदूर था, यानी कि ये हमारे ऋग्वैदिक कालीन वर्ण व्यवस्था थी। लेकिन अगर बाद में देखने को मिला कि जन्म के आधार पर उसके बाद इनको देखने को मिलता है। तो दोस्तों देखिए, वैदिक काल के देवता अगर बात करें इंद्र की, तो दोस्तों यह आर्यों के सर्वाधिक प्रिय देवता थे। युद्ध तथा वर्षा का देवता भी इन्हीं को माना जाता है। यानी कि जो हमारे ऋग्वैदिक कालीन देवता है उसमें हमारे प्रमुख देवता इंद्र हैं और यह हमारे आर्यों के प्रिय देवता के रूप में भी जाने जाते हैं तथा युद्ध और वर्षा के देवता के रूप में भी हमारे इंद्र को जाना जाता है। अगर अग्नि के देवता की बात करें तो अग्नि हमारे आग के देवता हो गए। वरुण की बात करें तो हमारे वायु देवता वरुण हो गए। सोम की बात करेंगे तो जंगल के देवता सोम थे और तूफान के देवता हमारे मारुत थे। अगर बात करें सबसे क्रोध, जो क्रोध वाले देवता थे तो हमारे रुद्र थे। अब अगर बात करेंगे ऋग्वैदिक काल की नदियों के बारे में तो प्राचीन नाम और आधुनिक नाम दो भागों में इसमें विभक्त करा गया है। अगर बात करेंगे दोस्तों शतरुदी किस नदी के जाना जाता था तो सतलज नदी को शतरुदी नाम से जाना जाता था। बात करेंगे पुरुषणी नदी की तो पुरुषणी नदी रावी नदी को कहा जाता था। अस्कनी हमारा चिनाब नदी को कहा जाता था और बितस्ता हमारा झेलम नदी को कहा जाता था। बीस हमारा ब्यास नदी को कहा जाता था। सरस्वती या फिर दसदोती नदी हमारा घग्गर को कहा जाता था और सदानीरा नदी हमारा गंडक को कहा जाता था। यानी कि ये तो अभी हमारे आधुनिक नाम हो गए। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इसमें से जैसे इंपॉर्टेंट आपको रावी पूछ सकता है, सतलज, चिनाब, झेलम, ब्यास, घग्गर, यानी कि सारे ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, लगभग लगभग सारे ही इसमें से याद हो जाने चाहिए। सतलज को शतरुदी कहते हैं, रावी को पुरुषणी कहते हैं, चिनाब को अस्कनी और झेलम को बितस्ता, ब्यास को बिपाशा, घग्गर को सरस्वती और गंडक को सदानीरा के नाम से जाना जाता था। अब बात करें ऋग्वैदिक काल के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन था, आप लोगों ने देखा होगा। अगर बात करेंगे हम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में तो वहाँ पर जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनका जो प्रमुख व्यवसाय था वो व्यापार था। अगर बात करेंगे वैदिक काल की तो वैदिक काल में आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय था वो पशुपालन था और आर्यों का समाज पितृ प्रधान था। आप लोगों ने देखा होगा वहाँ पर मातृ मातृ सत्तात्मक देखा गया था क्योंकि वो मातृ देवी की पूजा करते थे, यानी कि मातृ देवी की मूर्तियाँ वहाँ पर अधिकतर देखने को मिली थी। लेकिन जो हमारी वैदिक सभ्यता है वो जस्ट उसके विपरीत है। यहाँ पर हमें पितृ प्रधान जो समाज है वो देखने को मिलता है। गाय को अघन्या यानी कि न मारे जाने योग्य पशु की श्रेणी में रखा जाता था, यानी कि अगर गाय को किसी ने मारे तो मृत्यु दंड तक के भी उस समय इसमें देखने को मिलते थे। फिर अगर बात करें तो आर्यों का जो प्रिय पशु था वो घोड़ा था एवं सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र थे, यानी कि आर्यों का जो प्रिय पशु था वो घोड़ा था और सर्वाधिक जो प्रिय देवता थे वो इंद्र थे। इसके बारे में मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ। आर्यों द्वारा खोजी गई वस्तु लोहा थी, यानी कि आर्यों ने दोस्तों लोहे को खोज दिया था। आप लोगों ने देखा होगा सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के लोहे के कोई भी साक्ष्य नहीं मिले हैं, शेर का कोई साक्ष्य नहीं मिला था। लेकिन अभी अगर वैदिक सभ्यता की बात करेंगे तो यहाँ पर लोहे के साक्ष्य देखने को मिलते हैं, यानी कि आर्यों ने लोहे की खोज करना यानी कि लोहे की खोज कर दी थी।
अब अगर वहीं बात करें ऋग्वेद में सरस्वती नदी सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र मानी जाती थी, यानी कि जो हमारा ऋग्वेद था, ऋग्वेद में ऋग्वेद कालीन सबसे पवित्र नदी अगर पूछा जाता है तो सरस्वती नदी सबसे पवित्र नदी मानी जाती है। और ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख एक बार, यमुना का उल्लेख तीन बार तथा सिंधु नदी का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, निम्नलिखित में से ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है, तो सबसे अधिक बार सिंधु का हुआ है। बात करेंगे यमुना का तो एक बार हुआ है और तीन बार हमारा यमुना, तीन बार यमुना का और एक बार गंगा नदी का उल्लेख हुआ है। अगर सर्वाधिक या फिर सबसे पवित्र नदी का ऋग्वेद में किसे माना गया है, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो सरस्वती को सबसे पवित्र नदी इसमें माना गया है। अब अगर बात करेंगे दोस्तों उत्तर वैदिक कालीन महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, तो उत्तर वैदिक काल में इंद्र के बजाय प्रजापति सर्वाधिक प्रिय देवता बन गए। अब कहने का मतलब यह है कि इससे पहले जो हमारा ऋग्वैदिक काल था, मैंने कहा था कि अगर उत्तर वैदिक काल आएगा तो उत्तर वैदिक काल में वे वेद थे हमारे जो यजुर्वेद था, सामवेद था और अर्थवेद था। ऋग्वैदिक कालीन सिर्फ ऋग्वेद से हमारा संबंध था, लेकिन अब उत्तर वैदिक काल में क्या हो गया कि पूरी ही जो यहाँ पर देवी देवता थे वो भी इसमें अलग चेंज देखने को मिला, क्योंकि ऋग्वैदिक कालीन सबसे प्रिय देवता इंद्र थे, लेकिन उत्तर वैदिक कालीन में प्रजापति सर्वाधिक प्रिय देवता बन गए। उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवसाय की बजाय जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे। अब कहने का मतलब ये है कि ब्राह्मण का पुत्र होगा तो वो ब्राह्मण होगा, क्षत्रिय का पुत्र यानी कि योद्धा का पुत्र होगा तो वो योद्धा होगा, और वैश्य का पुत्र होगा यानी कि व्यापारी का पुत्र होगा तो वो व्यापारी होगा, यानी फिर शूद्र का पुत्र होगा यानी कि जो मजदूर होगा उसका पुत्र होगा तो वो मजदूर होगा। यानी कि उत्तर वैदिक काल में पूरा ही इस सिस्टम को उल्टा करने को देखने को मिला है। फिर उसके बाद बात करेंगे यव, यानी कि जो उत्तर वैदिक काल था दोस्तों उसमें यव यानी कि जौ को यव के नाम से जाना जाता था। अगर धान की बात करेंगे तो उत्तर वैदिक कालीन में धान को व्रीहि नाम से जाना जाता था और मूंग को मांड या गुदक के नाम से जाना जाता था। गेहूं को गोधूम के नाम से, मसूर आदि नामों से भी इनको जाना जाता है, यानी कि खाद्यान्न का वर्णन यजुर्वेद में मिलता है। तो दोस्तों अगर बात करें, देखिए आपको एक खाद्यान्नों का वर्णन किस वेद में मिलता है, यदि अगर ऐसे भी क्वेश्चन अगर देखने को मिलता है तो जो खाद्यान्नों का वर्णन है वो हमें यजुर्वेद में देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन जो जौ, धान और जो गेहूं है ये लगभग इससे पहले एसएससी के द्वारा पूछे जा चुके हैं, तो आप लोग इनको भी ध्यान दें। हो सकता है कि कभी सेंट्रल लेवल के और एग्जाम में भी ये देखने को मिल सकते हैं। जौ को यव कहा जाता है, धान को व्रीहि, मूंग को मांड या गुदग या फिर गेहूं को हमारा गुधम के नाम से जाना जाता है। उत्तर वैदिक ग्रंथों में लोहे के लिए लौह अयस्क एवं कृष्ण अयस्क शब्द का प्रयोग हुआ है। अगर बात करेंगे लोहे के सबसे पहले जो साक्ष्य थे वो कहाँ से मिले, तो दोस्तों अतरंजी खेड़ा में पहली बार कृषि से संबंधित लौह उपकरण प्राप्त हुए थे। यानी कि उत्तर वैदिक काल में दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा, मैंने कहा था आपको कि जो वैदिक काल है उसमें लोहे के हमारे साक्ष्य देखने को मिलते हैं और सबसे पहले जो लोहे के साक्ष्य देखने को मिलते हैं वो हमारे अतरंजी खेड़ा से देखने को मिलते हैं और कृषि से संबंधित लौह उपकरण सर्वप्रथम हमारे यहीं देखने को मिले थे। अगर बात करेंगे तो इसको लौह अयस्क एवं कृष्ण अयस्क के नाम से भी जाना जाता था लोहे को उत्तर वैदिक काल में।
तो दोस्तों ये हमारा वैदिक काल आज समाप्त हो चुका है। वैदिक काल से जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट थे, जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, हमने उन सभी क्वेश्चनों को क्लियर करने का प्रयास किया। साथ ही आप लोग जब एक बार ये सीरीज़ देख लेते हैं तो उसके बाद ऑप्शनल ल्यूसेंट में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनको देखना ना छोड़ें, क्योंकि उनको जब आप देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि क्लास देखने के बाद कितने क्वेश्चन आपके वहाँ पर सही हो रहे हैं। यदि अगर कोई यहाँ से छोटा भी होगा तो वो भी आपका वहाँ पर क्लियर हो जाता है। और यदि अगर आप लोग वहाँ पर आप लोगों के पास ये अगर उपलब्ध नहीं है तो जल्द ही हम लोग एक बार हिस्ट्री यानी कि जो हमारा प्राचीन भारत है इसको ख़त्म करने के बाद सभी टॉपिक्स के हम ऑप्शनल भी लाने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों यदि अगर आप लोगों को ये वीडियोज़ पसंद आ रही हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और हम लोग इतना मेहनत करते हैं, आप लोग अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बनाए रखें Uk Education Universe के साथ। धन्यवाद।